हेलो एवरीवन, मैं हूं Upasna Sharma. आज की वीडियो में हम सीखेंगे Premiere Pro में किसी भी वीडियो को कस्टम शेप में कैसे प्लेस करें। देखिए सामने स्क्रीन पे मैंने सेम वीडियो को heart shape and custom brush shape में प्लेस किया है। आप चाहें तो इसी सेम प्रोसेस से वीडियो को किसी भी अदर शेप में भी प्लेस कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं मैंने वीडियो को heart shape and custom brush shape में कैसे प्लेस किया है। सबसे पहले वीडियो को Premiere Pro में ओपन करके टाइमलाइन विंडो में लेके आएंगे। अब पहले हार्ट शेप क्रिएट करने के लिए ऊपर फाइल मेन्यू पे क्लिक करेंगे, then new के अंदर फोटोशॉप फाइल पे क्लिक करेंगे। अब सामने वीडियो सेटिंग्स को एज it is ही रहने देंगे, then okay पे क्लिक करेंगे। अब फाइल नेम एंटर करके सेव पे क्लिक करेंगे। देखिए फोटोशॉप में ब्लैंक प्रोजेक्ट ओपन हो गया है। अब इसमें हार्ट शेप क्रिएट करने के लिए पहले ऊपर व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे, then guides के अंदर न्यू गाइड लेआउट पे क्लिक करेंगे। अब इस विंडो में कॉलम्स एंड रोज में टेन एंटर करेंगे, then okay पे क्लिक करेंगे। अब हार्ट शेप क्रिएट करने के लिए टूलबार विंडो से कर्वेचर पेन टूल सेलेक्ट करेंगे। अब सबसे पहले मिडल में नीचे क्लिक करके पॉइंट क्रिएट करेंगे, then left side में ऊपर पॉइंट क्रिएट करेंगे। अब इसके ऊपर की लाइन पे पॉइंट क्रिएट करेंगे, then middle top में पॉइंट क्रिएट करेंगे। अब इसी तरह राइट साइड के हार्ट के पॉइंट्स क्रिएट करेंगे। अब मिडल के टॉप एंड बॉटम कॉर्नर्स पे डबल क्लिक करेंगे। देखिए हार्ट की शेप कंप्लीट हो गई है। अब ऊपर स्ट्रोक में नो कलर सेलेक्ट करेंगे एंड फिल में रेड कलर सेलेक्ट करेंगे। अब ग्रिड लाइंस को हटाने के लिए कंट्रोल प्लस सेमी कोलन प्रेस करेंगे। अब हार्ट शेप को थोड़ा और अच्छा लुक देने के लिए लेयर पे डबल क्लिक करेंगे, then left side में बेवल एंड एम्बॉस पे क्लिक करेंगे। अब राइट साइड में स्टाइल में आउटर बेवल सेलेक्ट करेंगे, टेक्निक में स्मूथ सेलेक्ट करेंगे, डेप्थ को 150 के करीब एडजस्ट करेंगे, डायरेक्शन को अप एंड साइज को 20 के करीब रखेंगे। शेडिंग में ग्लोबल लाइट को अनचेक करके top angle 60 and bottom angle 45 रखेंगे, then okay पे क्लिक करेंगे। अब देखिए हार्ट शेप रेडी हो गई है। अब प्रोजेक्ट को सेव करके फोटोशॉप को क्लोज कर देंगे। देखिए same Photoshop file Premiere Pro में इंपोर्ट हो गई है। अब इस हार्ट शेप को ड्रैग करके टाइमलाइन विंडो में लेके आ सकते हैं, मगर पहले हम इसी प्रोसेस से फोटोशॉप में ब्रश की शेप क्रिएट कर लेते हैं। ब्रश शेप क्रिएट करने के लिए ऊपर फाइल मेन्यू पे क्लिक करेंगे, then new के अंदर फोटोशॉप फाइल पे क्लिक करेंगे। अब वीडियो सेटिंग्स को एज it is रख के ओके पे क्लिक करेंगे। फाइल नेम एंटर करके सेव पे क्लिक करेंगे।
देखिए फोटोशॉप में प्रोजेक्ट ओपन हो गया है। अब ब्रश शेप क्रिएट करने के लिए टूल बार विंडो से ब्रश टूल सिलेक्ट करेंगे। अब नीचे फोरग्राउंड कलर में ब्लैक कलर सिलेक्ट करेंगे। अब ऊपर ब्रश साइज में 200 के करीब रखेंगे एंड ब्रश टाइप में सॉफ्ट ब्रश सिलेक्ट करेंगे। अब इस तरह से बिना किसी शेप के रॉ ब्रशिंग करेंगे। अब जैसे ही ब्रशिंग कंप्लीट हो जाए देन ऊपर फिल्टर मेन्यू पे क्लिक करेंगे। देन डिस्टॉर्ट के अंदर वेव पे क्लिक करेंगे। अब वेव स्क्रीन में वेव लेंथ को थोड़ा इंक्रीज करेंगे। देन ओके पे क्लिक करेंगे। अब फिर से फिल्टर मेन्यू पे क्लिक करेंगे। देन वेव पे क्लिक करेंगे। देखिए हमारी ब्रश शेप रेडी हो गई है। अब प्रोजेक्ट को सेव करके फोटोशॉप को क्लोज करेंगे। देखिए ब्रश शेप भी Premiere Pro में ओपन हो गई है। अब हम इन दोनों शेप्स में वीडियो को प्लेस करेंगे। पहले हार्ट शेप को टाइमलाइन विंडो में ड्रैग करके वीडियो लेयर के ऊपर की लेयर पे प्लेस करेंगे। अब हार्ट शेप की लेंथ वीडियो की लेंथ के बराबर करेंगे। अब इफेक्ट्स पैनल के सर्च में ट्रैक मेट की सर्च करेंगे। देन ट्रैक मेट की को ड्रैग करके वीडियो लेयर के ऊपर प्लेस करेंगे। अब वीडियो लेयर को सिलेक्ट करके इफेक्ट कंट्रोल्स पैनल में जाएंगे। इसमें ट्रैक मेट की के सेक्शन में मेट के आगे वीडियो टू सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि हार्ट शेप की लेयर वीडियो टू पे प्लेस्ड है। चलिए अब वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं। अब ब्रश शेप में वीडियो को प्लेस करने के लिए जस्ट हमें हार्ट शेप लेयर को ब्रश शेप से रिप्लेस करना है। चलिए अब हम इसको भी प्ले करके देख लेते हैं। इस तरह हम वीडियो को किसी भी शेप में प्लेस कर सकते हैं।